अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप जल्द से जल्द हमारे वीडियो को देख सकें। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट सौरभ Technuter से हूं और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एचपी की laser M F P one thirty eight F N W printer. इसका हम आपके लिए करेंगे डिटेल रिव्यू और देखेंगे कि ये प्रिंटर कैसे काम करता है, इसमें आपको कौन कौन से यहाँ पे आपको फंक्शंस दिए गए हैं और क्या क्या है इसके फीचर्स। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो आपको एचपी का ये जो प्रिंटर है ये आपको वाईफाई डायरेक्ट फीचर के साथ आता है, जिससे कि आप इसमें आप HP Smart App के थ्रू इसको आप यूज कर सकते हो। आप अपने घर में किसी भी कोने में हो या अपने ऑफिस के किसी भी कोने में हो तो आप कहीं से भी इस ऐप के थ्रू इससे आप प्रिंट निकाल सकते हो। इसके अलावा ये जो है आपको प्रिंटर जो है ये आपको अगर आपका स्टार्टअप बिजनेस है उसके लिए भी अच्छा है, Small एंड मीडियम बिजनेस है उसके लिए भी अच्छा है। और अगर आपको लगता है कि आपके घर में एक इतना छोटा काफ़ी एक कॉम्पैक्ट साइज़ का ये आपको प्रिंटर है जिसमें कि आपको यहाँ पे आपको प्रिंट और स्कैन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फैक्स की सारी आपको डिटेल दी गई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। एक एक फंक्शन में आपको बताऊंगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ से आप पेपर आप डालोगे प्रिंट करने के लिए, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दी गई है। आइए अब हम एक एक करके आपको इसके जो फंक्शन है वो हम आपको बताते हैं। तो आइए अब हम जानते हैं इसके बारे में। और तो ये जो आपको जो प्रिंटर है इससे आप प्रिंट, स्कैन, कॉपी और फैक्स ये चार तरह की चीज़ें आप कर सकते हैं। इससे आप इसमें जो आपको कार्ट्रिज यहाँ पे लगा हुआ है ये आपको एक बार में 1500 पेज को ये काफ़ी आसानी से ये प्रिंट कर सकता है। यानी आपने इसके जो कार्ट्रिज जो है ये आराम से 1500 पेज को करेगा प्रिंट, तो आपको बार बार इसमें कार्ट्रिज को लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर हम बात करें इसके प्रिंट स्पीड की, तो इसके जो प्रिंट स्पीड है ये आपको 21 ppm है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। आइए अब हम यहाँ पे हम आते हैं और यहाँ पे अब हम चेक करते हैं कि यहाँ पे आपको क्या-क्या दिया गया है। तो ये देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको अलग-अलग बटन्स दिए गए हैं, अलग-अलग यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें दी गई हैं। यहाँ पे आप देखिए, तो मैं एक एक करके ये जित-, जितने भी ये बटन्स हैं इनके मैं आपको पहले फंक्शन में बताऊँगा, फिर हम आगे बात करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने यहाँ पे इसके पावर को यहाँ से आप ऑन और ऑफ कर सकते हो। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे इसका पावर बटन है। इसके ठीक नीचे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको स्टार्ट बटन यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्रॉस साइन है, ये है आपको कैंसिल बटन। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे ऑन किया है, यहाँ पे देखिए ऑन हुआ। यहाँ पे आप लाइट भी देख सकते हैं ब्लिंक कर रही है। यहाँ पे देखिए आवाज़ आ रही है। इसके अलावा यहाँ पे ये जितने भी बटन हैं उनके मैं फंक्शंस आपको बताना चाहूँगा क्या क्या है। तो ये जो बटन है ये है आपको आईडी कॉपी है, आईडी कॉपी बटन, ये आपको कॉन्ट्रास्ट बटन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके ठीक नीचे ये आपको स्केल बटन है जो, जो कि आपको स्कैनिंग के समय काम आएगा। ये है आपको इंफॉर्मेशन बटन है या फिर इसको वायरलेस बटन भी आप बोल सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे देखिए ये जो है ये आपको डिस्प्ले है, यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल डिस्प्ले यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए ये जो है ये आपको स्टेटस लाइट यहाँ पे आपको जो शो कर रहा है। उसके अलावा यहाँ पे ये जो आपको ये जो आपको बटन है ये फैक्स बटन है जो कि काफ़ी सही यहाँ पे एक दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे आप ये जो देख रहे हैं ये सारा एरिया ये है आपको फैक्स बटन का है, जैसे कि न्यूमेरिक कीपैड है यहाँ पे। फिर यहीं पे आपको एड्रेस बुक बटन भी आपको ये दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। ये आपको रीडायल और पॉज बटन यहाँ पे दिया गया है। ये आपको ऑन हुक डायल, ये सारे आपको फैक्स बटन है जो कि इसके साथ कनेक्टेड है। जब भी आपको किसी को फैक्स भेजना होगा तो इसके थ्रू आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं, नंबर यहाँ पे आप डायल कर सकते हैं और फैक्स सेंड कर सकते हैं। उसके अलावा अगर हम देखें तो इस ये जो आपको बटन है यहाँ पे, ये है आपको कॉपी बटन है और ये जो है आपको स्कैन बटन है यहाँ पे। ये ये देखिए ये आपको स्कैन बटन यहाँ पे दिया गया है जो कि स्कैन के समय काम आएगा। आइए अब हम ए, बात करते हैं ये जो यहाँ पे पैनल्स हैं इसकी। तो ये जो आपको है यहाँ पे ये है आपको सबसे ऊपर जो ये आप देख रहे हैं ये आपको मेन्यू बटन है। इसके ठीक नीचे यहाँ पे आपको ओके बटन दिया गया है। इसके अलावा ये आपको लेफ्ट एंड राइट के लिए दिया गया है और ये जो है ये आपको बैक बटन यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पे आपको पावर, यहाँ पे स्टार्ट बटन आपको बता चुका हूँ, ये कैंसिल, ये सारी चीज़ें। तो ये जो सारे फंक्शंस प्रिंट के लिए, कॉपी के लिए, फैक्स के लिए और स्कैन के लिए यहाँ पे सारा का सारा कंट्रोल पैनल यहाँ पे आपको दिया गया है। तो ये काफ़ी सही है यहाँ पे, ताकि आप आसानी से यहाँ पे आप कंट्रोल कर सकते हैं और अपने जो भी आपको डॉक्यूमेंट को स्कैन करना है आप स्कैन कर सकते हो और या फिर जो भी आपको प्रिंट आउट निकालना है आप निकाल सकते हो। और एक और काफ़ी अच्छी बात जो मैंने आपको बताया कि ये इसको आप आ, जो इसकी जो ऐप है उसके थ्रू भी आप इसको आप यूज कर सकते हो या फिर यहाँ से आप पेपर इंसर्ट करके भी आप इसको यूज कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। आइए अब हम और क्लोज से देखते हैं कि और क्या-क्या है यहाँ पे। तो ये देखिए यहाँ पे इस ये जो आपको प्रिंटर है इसके बैक साइड का है। तो ये देखिए ये है आपको इसका पावर एरिया, जहाँ पे कि इस पावर कॉर्ड को हम यहाँ पे हम इंसर्ट करेंगे। यहाँ पे आपको देखिए ये फैक्स के लिए है, यहाँ देखिए लाइन है, एक्सटेंशन है, यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे आपको लाइन वायर है, यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे लाइन के लिए दिया गया है, या और इसके ठीक ऊपर यहाँ पे एक और पोर्ट दिया गया है। तो ये तो इसके बैक साइड का है और यहाँ पे आपको कुछ नहीं है। अगर इसके हम डिजाइन की बात करें तो इसका डिजाइन काफ़ी कॉम्पैक्ट है, आप देख सकते हैं काफ़ी छोटा है, जो कि कहीं भी ये काफ़ी आसानी से फिट हो जाएगा। जैसे कि मैंने बताया स्टार्टिंग में कि ये स्टार्टअप बिजनेस जिनका है उनके लिए सही काम करेगा। Small एंड मीडियम साइजेज जो बिजनेस जो करते हैं वहाँ भी अच्छे से काम करेगा। इसके अलावा अगर आपको इसको घर में भी आप यूज करना है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि इसकी जो प्राइस है, इसकी प्राइस आपको काफ़ी सही है। इसकी प्राइस जो आपको स्टार्ट होती है ये आपको सोलह हज़ार पाँच सौ साठ रुपये से बीस हज़ार चार सौ बयासी रुपये की इसकी प्राइस की रेंज है। तो ये तो बात हो गई। इसके अलावा आप देख सकते हैं कितने कम जगह में मैंने इसको रखा हुआ है, काफ़ी कॉर्नर है, हमारे ऑफिस के कॉर्नर में ये रखा हुआ है, काफ़ी आसानी से फिक्स है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और इसके अलावा यहाँ पे ये अलग-अलग जो इसके कंट्रोल्स हैं जो कि काफ़ी आसानी से आप ऊपर की ही साइड यहाँ पे आप कर सकते हैं। बहुत सारे जो प्रिंटर होते हैं जहाँ पे आ, वो हाइड रहते हैं तो उसको यूज करने में काफ़ी दिक्कत होती है। ये जो फ्लैप के अंदर भी कितनी जगह मैंने देखा है। तो डिजाइन के के बारे में बात करें तो काफ़ी कॉम्पैक्ट है। यहाँ पे काफ़ी हार्ड प्लास्टिक यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और ये जो भी काफ़ी कंट्रोल हैं ये सारे काफ़ी अपने आप में इसको काफ़ी एक अच्छा ये आपको प्रिंटर है। तो दोस्तों ये हमारे जो रिव्यू में ये जो आपको HP Laser MFP 138fnw ये जो प्रिंटर ये काफ़ी सही रहा। इसमें प्रिंट करने में हमें कोई दिक्कत नहीं हुई क्योंकि तीन चार काम जो इसकी जो थी जो कि काफ़ी सही थी। एक तो आप इससे आप फैक्स कर सकते हो, कॉपी निकाल सकते हो, मीन्स जो भी आपको आप जीरोक्स कॉपी जिसको आप बोलते हो या फोटो कॉपी बोलते हो वो निकाल सकते हो, प्रिंट आउट निकाल सकते हो, अगर कोई भी आपका डॉक्यूमेंट है उसको आप निकाल सकते हो अपने लैपटॉप के साथ इसको कनेक्ट करके काफ़ी आसानी से। तो ये सारी फंक्शंस आपको इसके अंदर है। ओवरऑल एक काफ़ी कॉम्पैक्ट और काफ़ी एक अच्छा ये प्रिंटर। होप आपको दोस्तों मेरा ये रिव्यू पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। मेरा चैनल जो कि Technuter है इसको भी आप सब्सक्राइब करें ताकि आप अधिक से अधिक वीडियो देख सकें। अगला वीडियो लेकर मैं जल्द आऊंगा, तब तक sayonara, take care, thank you.